भैया, आज मैं आपके लिए माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से एक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन ऐप लेके आया हूँ, स्पेशली blind लोगों के लिए भी मेरे को लगता है, क्योंकि हम लोग को एक तो इमेज से पीडीएफ कन्वर्ट करने में बड़ी दिक्कत आती है और इमेज पढ़ने के लिए भी एक बहुत अच्छा ऐप है। मतलब आप इसमें वॉइसेस है, माइक्रोसॉफ्ट की वॉइसेस आपको पता ही कितनी अच्छी होती है, उनके द्वारा इमेज रीड कर सकते हो, कन्वर्ट कर सकते हो और भी बहुत कुछ है, इवन डॉक्यूमेंट पढ़ सकते हो, हैंड राइटिंग भी आप इसमें पढ़ सकते हो। मतलब बहुत ज़्यादा बेहतरीन ऐप है। ऐप का नाम है Microsoft Lens, जैसे गूगल का लेंस है वैसे ही माइक्रोसॉफ्ट का लेंस है ये। तो कैसे यूज़ करना है सब कुछ जानने के लिए वीडियो में एंड तक बने रहना। बहुत ज़्यादा ईजिली आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, सर्च करना है Microsoft Lens मिल जाएगा। टेलीग्राम पे भी हम शेयर कर देंगे। तो वीडियो को भाई लाइक ज़रूर कर देना भाई, क्योंकि हम लोग के लिए स्पेशली ये ऐप है, वैसे ऐसा कुछ नहीं सब लोगों के लिए, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि हम लोग के लिए इसमें जो अच्छे अच्छे फीचर है वो हम लोग के लिए एक्सेसिबल भी है, पूरा एकदम एक्सेसिबल है। तो भैया वीडियो में लाइक ज़रूर होना चाहिए आज, और चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसी ही वीडियोज़ आती रहेंगी काम काम की, और शेयर ज़रूर करना क्योंकि भाई सबको दिक्कत रहती है यार इन सब में। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ ज़रूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइज हम ओपन करेंगे अपने एप्लीकेशन जिसका नाम है लेंस। ध्यान रखिए ये Microsoft Lens है, गूगल लेंस नहीं है।
Lens.
Lens को ओपन करेंगे, लेंस ही पड़ता है,
Permission request. Allow Lens to access photos and media on your device.
Allow करेंगे
Allow Lens. Allow. But almost ready. Lens. Camera document mode. Only this time while using the app. Button.
तो ये कैमरे की परमिशन भी अलाउ करेंगे।
Capture a document. Lens. My scans. Button.
तो गाइज अब ये एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। इसमें सबसे पहला ऑप्शन है माई स्कैन्स का। यहाँ पर आपने जो जो भी स्कैन्स किए होंगे, है ना, यानी कि जो जो भी आपने डॉक्यूमेंट इंपोर्ट करके पढ़े हैं या इमेजेस पढ़ी है, तो वो यहाँ पर आप देख सकते हो और उनको शेयर वगैरह कर सकते हो या वहीं से ओपन कर सकते हो।
More options. Button.
मोर ऑप्शंस में आ, कुछ नहीं है, सेटिंग्स वगैरह है जो कि कुछ आपको इतनी देखनी नहीं है।
Flash auto. Button.
Flash यहाँ से आप ऑन ऑफ कर सकते हो।
Hide gallery. Button.
अब गाइज ऊपर आपकी यहाँ पर गैलरी में जो भी फोटोज़ हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह हैं वो खुले हुए हैं। यहाँ पर आप ने लेटेस्ट जो भी फोटो वगैरह खींची होगी आप डायरेक्ट यहीं से उसको ओपन करके पढ़ सकते हो, नहीं तो हम अभी हाइड कर देंगे इसको।
Gallery collect. Business card.
अब यहाँ पर हम देखते हैं आगे।
Vertical line. One point five.
सबसे पहले ना गाइज Home back overview के ऊपर ना कुछ टैब्स है, वो मैं आपको दिखा देता हूँ।
Import. Button. Window. Actions.
सबसे पहला एक्शंस है, मतलब जो भी आपने टैब खोला होगा जैसे डॉक्यूमेंट्स का है या इमेजेस का है, तो उसके एक्शंस आप देख सकते हो कि आप उसको रीड करवाना चाहते हो, उसमें से टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट कराना चाहते हो, क्या करना चाहते हो, बाद में देखेंगे।
Selected. Document.
Document है, यहाँ से आप डॉक्यूमेंट्स को या तो कैप्चर कर सकते हो या इंपोर्ट करके पढ़ सकते हो।
Whiteboard.
White board, अगर व्हाइट बोर्ड पे कुछ लिखा है उसको अगर आप पढ़ना चाहते हो यहाँ से पढ़ सकते हो।
Business card.
Business card अगर आपके पास है तो ये भी आप पढ़ सकते हो।
Photo.
Photo, यहाँ पर फोटो पे क्लिक करके आप अपनी फ़ोटो को कैप्चर कर सकते हो या यहाँ पर इंपोर्ट करके पढ़ सकते हो।
Show gallery. Button.
Show gallery, यहाँ से अपनी गैलरी से फिर से फ़ोटो ले सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शंस है। अभी जैसे डॉक्यूमेंट टैब सिलेक्टेड है तो उसके हम ऑप्शन देखते हैं क्या क्या है।
Mo- flat. Capture. Button.
Capture का बटन है, तो यहाँ पर आप जैसा कि मैंने बताया कैप्चर कर सकते हो किसी भी डॉक्यूमेंट को। आपको सामने रखना है डॉक्यूमेंट और आप डॉक्यूमेंट यहाँ पर कैप्चर करके उसको पढ़ सकते हो।
Import.
Button.
Import button है, यहाँ से आप अपने फ़ाइल मैनेजर से डॉक्यूमेंट इंपोर्ट कर सकते हो, है ना।
Whiteboard. Import. Capture. But. Whiteboard.
अब यहाँ पर हम जो एक्शंस बटन है इस पर क्लिक करेंगे
Business. Select. Actions. Camera and actions mode. Got it. Extract printed text in 30 different languages from your image.
तो ये बोल रहा है कि आप अपनी इमेज में से थर्टी प्लस लैंग्वेजेस में से टेक्स्ट एक्सट्रैक्ट कर सकते हो।
Got it.
Got it.
Lens. Import. Button.
अब यहाँ पर देखिए क्या ऑप्शन आए, Actions.
Sana engine. Selected. Actions. Document. Play. Expand. E- expanded. So import. Read. Table. Text.
तो देखिए यहाँ पर आपको जो भी आपने डॉक्यूमेंट सेट किया, आप उसको टेक्स्ट पढ़ना चाहते हो एज ए, या रीड करना चाहते हो, या कॉन्टैक्ट, है ना, तो ये सारे ऑप्शन है।
Read. Contact. Import. Button.
तो इस प्रकार आप डॉक्यूमेंट जो टैब है उसका यूज़ कर सकते हो। अब हम
Selected. Act. Doc, white. Business card.
फ़ोटो में चलेंगे और एक फ़ोटो पढ़ के आपको दिखाएंगे।
Photo. Camera and photo mode.
Same options आपको मिलेंगे यहाँ पर भी, कैप्चर का या इंपोर्ट का। तो हम इंपोर्ट करेंगे सिंपल सा।
Doc. Import. Button. Gallery expanded.
Gallery यहाँ पर खुल गई। सबसे लास्ट में Native gallery पे आप क्लिक करेंगे तो आप अपना फाइल मैनेजर से इसको फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हो।
Instagram. Native gallery. Message. Lens.
इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर हम एक फ़ोटो लेंगे,
Recent. Show. Preview the file 2020. Screenshot underscore 20.
ये एक स्क्रीनशॉट ले लिया।
Image. Lens.
गाइज अब एक बात यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, यहाँ पर आप मल्टीपल इमेजेस भी सेलेक्ट कर सकते हो और अगर आपको इमेज से पीडीएफ कन्वर्ट करना है तो उसके लिए बड़ी दिक्कत आती है भैया, अडोबी स्कैन यूज़ करते हैं और भी बहुत सारे ऐप यूज़ करते हैं, तो आप इसमें ही कर सकते हो वो काम। बस आपको मल्टीपल इमेजेस सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आप इसको सेव एज क्या करना चाहते हो, वन ड्राइव, वर्ड या पीडीएफ, वो हम आगे देखेंगे हम। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हो इमेजेस को बहुत ईजिली। अब अगली चीज़ यहाँ पर मैं बता दूँ, अगर आप कोई भी इमेज कैप्चर करके पढ़ रहे हो तो आप प्रिंटेड जो टेक्स्ट होता है वो तो पढ़ ही सकते हो बहुत सारी लैंग्वेजेस में, लेकिन ये हैंड राइटिंग भी पढ़ता है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ अभी इंग्लिश में ही सपोर्ट करता है। धीरे धीरे और लैंग्वेजेस का भी सपोर्ट आएगा, लेकिन हाँ ये हैंड राइटिंग पढ़ता है इंग्लिश की, बहुत बढ़िया।
Options button. Back button.
तो ये इमेज सेलेक्ट हो गई, options Button कुछ नहीं है।
Options button. Packaging sheet. Ex- Five. Hide pack.
यहाँ पर आप इसके जो जो क्वालिटी है उसको लो हाई कर सकते हो,
Option. Package. Add. Filters. Button. Crop. Button. Rotate. Button.
Crop वगैरह कर सकते हो, रोटेट, आपको यह कुछ छेड़ना नहीं है।
More. Button. Done.
डन करेंगे हम।
Lens. Your pocket scanner.
तो अब ये जो हमारी इमेज है ये खुल रही है, योर पॉकेट स्कैनर लिखा है,
Scan and clean up documents, whiteboards, and business cards.
ये देखिए स्कैन अप कर सकते हो आप अपने डॉक्यूमेंट्स को, वाइट बोर्ड्स को और बिजनेस कार्ड्स को।
New capture button.
न्यू कैप्चर कर सकते हो ऐसे, और यहाँ पर स्टार्ट स्कैनिंग का आपको बटन मिलता है।
Start scanning.
तो हम यहाँ से बैक करेंगे।
Star Prime. Apps list. Envision AI.
तो गाइज यहाँ पर आपको स्टार्ट स्कैनिंग पे क्लिक करना था, मैंने गलती से बैक कर दिया था, आगे जो स्टार्ट स्कैनिंग मिल रहा था उस पर आपको क्लिक करना था।
Read button.
अब यहाँ पर ये खुल गया हमारा जो फोटो है, Go back.
Go back. Paris Art which 2 0. Account.
तो ये आपका माइक्रोसॉफ्ट अकाउंट यहाँ पर शो करेगा,
Accounts and privacy. Title.
Title.
2023 underscore 05.
तो ये इमेज है हमारी, Save to.
Save to.
अब आप इसको क्या सेव किस में करना चाहते हो, गैलरी में करना चाहते हो वैसे ही फोटो, या P,
Gallery. PDF icon. PDF. PDF location selector folder icon.
Start which 2006.
तो या एज ए आप इसको पीडीएफ सेव करना चाहते हो, जैसे आप इसको टिक करेंगे,
Not ticked. Switch for PDF. Tick box. Ticked. OneNote location Paris Art which 2. Not ticked.
One note में भी आप सेव कर सकते हो, One drive में भी, Word, Power point कुछ भी कर सकते हो।
OneDrive. OneDrive. Word. OCR. PowerPoint. Save. Button.
चलिए सेव करेंगे, लेकिन या तो सीधा यहाँ से आप इसको रीड पे क्लिक करके यहाँ से रीड कर सकते हो सीधा, और ये बोल के बताएगी।
Open with. Save. Oh, immersive reader. Read. Button.
चलिए मैं पहले रीड करके दिखाता हूँ, सेव बाद में करेंगे।
Lens.
Read पे हमने क्लिक किया, अब ये थोड़ा सा लोडिंग लेता है यहाँ पर, और उसके बाद आपके सामने जो रीड वाला फीचर है वो खुलेगा। इसमें आप खुल गया,
2023 underscore. Lens. Web view.
Voice के द्वारा रीड कर सकते हो,
Lens. Web view. No next default. Exit.
खुला है अभी,
Semicolon. Dialog. Adjust voice settings here. Select the play. Got it.
Got it करेंगे।
Banner. Exit. Immersive. Menu. Reading pane. Press enter to enable tabbing between
तो यहाँ पर बस आगे आपका टेक्स्ट भी आ रहा है, देखिए आप स्वाइप करके भी पढ़ सकते हो।
11, colon, 5, M, 1, 20, KB, slash.
तो ये वर्ड बाय वर्ड आ रहा है।
So.
Home back ओवरव्यू के ऊपर प्ले बटन है सीधा सा, Play पे क्लिक करेंगे हम,
Reading pane. Reading pane. Play. Button.
11:52 am 123.6 kilobytes per so 0.1 wo Wi-Fi times E50.
देखिए अभी पड़ेगा आगे मेन चीज़।
Microsoft Lens PDF Scanner. Details. What's new? Ability to rename scan files.
देखिए
Bug fixes and performance improvements.
तो ये प्ले स्टोर से जो अबाउट वाला पेज होता है ना, उसका मैंने स्क्रीनशॉट खींचा था, तो ये इतना अच्छा पढ़ रहा है भाई, इसकी वॉइस बड़ी अच्छी है। मतलब Voice setting में जाके आप चेंज भी कर सकते हो, देखिए स्पीड वगैरह।
Voice settings. Button. 1. Voice, voice select. Ticked. And group. Option 1. Female.
तो यहाँ पर आप वॉइस सेलेक्ट कर सकते हो, फीमेल या मेल,
Not, male. Web view. Semicolon.
और
Close dial. 1. Voice speed. 1.
Speed यहाँ से आप एडजस्ट कर सकते हो।
Voice selection.
One हो रखी है अभी, जब वन पॉइंट Five होगी, अब वन पॉइंट फाइव देखिए थोड़ी तेज़ हो गई होगी।
1.5. Voice speed. 1.5. Immersive reader. Read.
तो इस प्रकार आप रीड कर सकते हो उसको, जितनी स्पीड चाहो, जो वॉइस चाहो उसको सिलेक्ट करके। तो इस तरह से तो आप फोटो रीड कर सकते हो। अब यहाँ पर हम सेव पे क्लिक करेंगे, हमने पीडीएफ सेलेक्ट किया था, बैक कर दिया हमने यहाँ से।
PDF icon. Ticked. 1, 1, 1, drive. Word.
अब हम इसको Save करेंगे, आप करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं तो आपकी इच्छा है।
Power. Save. Open. Save. Lens. Lens. My scans. Go back. Gallery 2020.
हो गया सेव, ये देखिए
More. PDF. Cap. Gallery. More. Gallery. More. New cap. Gallery. More. Gallery. More. PDF 2023 underscore 05 underscore 14 12 underscore 33 PM Office Lens.
ये हमारी रही PDF, ठीक है।
More. Gallery. Go. My scan. More. PDF. 20.
अब जैसे आप इसको ओपन कर सकते हो इस किसी में भी, पहले ही डाउनलोड करेगा आपकी Storage में, वेट करेंगे हम, हो गया।
Downloading. 20. Downloading free. My scan. Open with Envision AI.
Open with InVision AI, देखिए इनविजन एआई में आप इसको पढ़ सकते हो, Drive में पढ़ सकते हो, मतलब ये एक PDF में कन्वर्ट हो गया।
Drive PDF viewer. Have you wished your mom? Visual text editor. Me PDF viewer. Tech freedom. View. Edit and export doc. Cancel. Button.
तो यहाँ पर सारे ऑप्शन आ रहे हैं।
Open. More.
मोर में देख लेते हैं क्या है, Edit कर सकते हो, Rename, Share, Delete.
Rename. Edit. Rename. Share. Delete. Ferris Artwich.
तो इस प्रकार ना हम इसको चलिए एक बार Envision AI में ओपन करके आपको पढ़ के दिखा देते हैं कि, कि कैसा जो है पढ़ता है।
Del- share. PDF. More. P. Open Envision AI. Processing. App log. App is starting.
Open करेंगे हम,
PDF. Tw- Open with Envision AI.
देखिएगा
Processing. Navigate up.
ये एक पीडीएफ में कन्वर्ट हो गया है गाइस, हो गया।
11:52 a.m.
देखिए पेज पलट रहा है भैया,
23.6 KB slash SDD.
What's new? Details. Microsoft Lens, PDF scanner. Ability to rename scanned files. Bug fixes and performance.
ये देखिए, मतलब इसने एक इमेज को पीडीएफ में कितनी आसानी से बदल दिया।
My scan. Lens.
तो भाई यही सिंपल सा इस एप्लीकेशन का काम है।
My start. Home screen 1 1.
किसी भी इमेज को आप किसी भी फॉर्मेट में बदल सकते हो, वर्ड फॉर्मेट में, वन ड्राइव में, वन नोट में सेव कर सकते हो।
Screen off.
मतलब बहुत एक अच्छा ऐप है और इवन आप इसको रीड भी कर सकते हो इमेज को, और टॉकिंग वॉइस स्पीकिंग इसमें आपको मिलता है, काफ़ी अच्छा स्पीक ये करता है। ठीक है, तो ये आपको इस प्रकार यूज़ करना है। इसी प्रकार आप डॉक्यूमेंट भी कैप्चर करके अपने पढ़ सकते हो। तो एक भैया मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छी ऐप मेरे को लगी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से। तो उम्मीद है आपको भी सब कुछ समझ में आ गया होगा, ऐप अच्छी लगी होगी। तो कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना भाई, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग अबाउट पेज से जुड़ सकते हो। फीमेल्स के लिए भी अलग से ग्रुप्स बनाए गए हैं, वो भी जुड़ सकते हैं। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। वेबसाइट पर विजिट ज़रूर करना भैया, वहाँ पर बहुत कुछ रेगुलर आपके लिए हो रहा है, रेगुलर डेवलपमेंट वहाँ पर चल रही है, तो उसको विजिट करना ना भूलें। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।